Hello friends, welcome to Surjeet biology tricks, biology made easier. आज हम बात करेंगे Lac operon को याद करने की सबसे आसान सी ट्रिक के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है आपके एम्स एग्जामिनेशन, नीट एग्जामिनेशन के लिए। तो आइए पढ़ते हैं। आइए शुरू करते हैं Lac operon concept. Lac operon को पढ़ने से पहले मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा कि इसमें तीन चार ट्रिक मैं बताऊंगा जिससे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आसानी से निकल आएंगे। तो आइए शुरू करते हैं Lac operon. तो Lac operon किसने दिया था? लैक मतलब होता है दोस्तों लैक्टोज। क्या होता है? लैक्टोज। इतना जाने, लैक मतलब होता है lactose. It is given by lac operon given by Francis Jacob, Francis Jacob and Jacques Monod. Francis Jacob and Jacques Monod ने दिया था, जैक्स मोनड। तो आप किताबों में लिखा पाएंगे कि जैकब एंड मोनड ने दिया, सही है, Francis Jacob and Jacques Monod ने Lac operon concept दिया। उसके बाद बताऊंगा कि ये सबसे पहला ओपरॉन है जो कि ट्रांसक्रिप्शनली रेगुलेटेड सिस्टम पे चलता है। किस पे चलता है? ट्रांसक्रिप्शनली रेगुलेटेड सिस्टम पे चलता है। उसके बाद जो Lac operon एक ऐसा पॉलीसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन, इसमें एक जीन नहीं होता, एक सिस्ट्रॉन नहीं होते, कई सारे सिस्ट्रॉन होते हैं, सब मिल करके एक जीन बनाते हैं और जो किसी चीज़ को रेगुलेट करता है, ठीक है ना। इसमें कॉमन प्रमोटर और रेगुलेटर जीन होते हैं। प्रमोटर रेगुलेटर जीन मैं आगे बताऊंगा वीडियो में। फिर बात करते हैं such operon is common in bacteria. हाँ, सब जानते हैं, ज़्यादातर ये प्रोकैरियोट में बैक्टीरिया में पाया जाता है। फिर उसके बाद इसमें एक आई जीन होती है। बहुत लोग सोचते हैं कि आई मतलब होता है इंड्यूसर, लेकिन इसमें Lac operon concept में I gene is a inhibitor gene. ये बात जान लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि आई जीन इंड्यूसर नहीं है, ये इनहिबिटर जीन है। फिर आगे बताते हैं, बात करते हैं अब ट्रिक पर। तो ट्रिक है हमारी L I C policy, L I C policy. जो हमारी एल आई सी पॉलिसी है ये क्या है? ऑफ है, बंद हो गई है, ठीक है। तो एल मतलब क्या होता है? Lac operon, ये होता है Lac operon. आई मतलब होता है इंड्यूसिंग, कैसा होता है? इंड्यूसिंग। सी होता है कैटाबॉलिक फंक्शन होता है इसका, कैसा? कैटाबॉलिक फंक्शन होता है। और पॉलिसी मतलब ये पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव सिस्टम होता है। और ऑफ मतलब होता है जनरली ऑफ होता है, बाद में ये ऑन होता है। तो जनरली ये ऑफ रहता है, बाद में ऑन होता है। तो इतनी सारी बातें हमें क्लियर हो गई। आइए बात करते हैं Lac operon का फंक्शन कैसा होता है, Lac operon का फंक्शन कैसा होता है। तो ये देख लीजिए, ये हमें हमारी पॉलीसिस्ट्रॉनिक जीन है, ये हमारा क्या है? इनहिबिटर है, ये इनहिबिटर।
ये हमारा ऑपरेटर, ये प्रमोटर, ये प्रमोटर, ठीक है। तो हमें काम सिर्फ इनहिबिटर और ऑपरेटर से है। तो इनहिबिटर जो जीन है वो क्या बनाते हैं, पहले डीएनए बनता है, फिर आरएनए बनता है, एमआरएनए बनता है, फिर प्रोटीन बनती है। तो जो इनहिबिटर की जीन है वो क्या बनाएगी, एमआरएनए। किस चीज़ के लिए, ऐसा प्रोटीन बनाने के लिए जो उस फंक्शन को क्या करे, इनहिबिट करे। तो क्या बनाएगी, इनहिबिटर जीन जो होती है, ये आई जीन होती है, ये आई जीन क्या बनाएगी, एमआरएनए बनाएगी। तो किसका बनेगा, एमआरएनए बनेगा इनहिबिटर का, या फिर रिप्रेसर एमआरएनए जो रिप्रेस करता है, ठीक है। रिप्रेसर आर एमआरएनए बनाएगा, ये रिप्रेसर एमआरएनए बनाएगा। तो लिख लेते हैं रिप्रेसर एमआरएनए, ठीक है। जो पॉलीसिस्ट्रॉनिक जीन के फंक्शन को रिप्रेस करेगा उसे क्या बोलते हैं, रिप्रेसर एमआरएनए। अब एमआरएनए से क्या बनेगी, प्रोटीन बनेगी, तो रिप्रेसर प्रोटीन बनी, ठीक है। मान लीजिए ये है रिप्रेसर प्रोटीन, और ये, ये जा करके डायरेक्ट किस पे कंबाइन हो जाती है, ऑपरेटर पे जा करके कंबाइन हो जाती है और इसके फर्दर फंक्शन को रोक देती है। ऑपरेटर जब कंबाइन हो तो ऑपरेटर जो है अपना फंक्शन ऑपरेट नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये जा करके रिप्रेसर इससे बाइंड हो गई है और आगे का फंक्शन सारा का सारा रुक जाता है। तो लिख लीजिए यहाँ पर binds to operator, binds to operator in the absence of, in the absence of inducer lactose, in the absence of inducer lactose, ठीक है। एनसीईआरटी के बेसिस पे मैं बता रहा हूँ, ज़्यादा डीप नहीं जा रहा हूँ। तो ये क्या करती है, बाइंड कर जाती है। बाइंड करने के बाद क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर लैक्टोज नहीं, इसलिए जो है रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर बाइंड कर जाती है, आगे सारा फंक्शन रुक जाता है, ठीक है। आइए देखते हैं अगर Lac operon होगा तो क्या होगा। तो मान लीजिए यहाँ पर Lac operon है, ठीक है, ये Lac operon है, ठीक। अब क्या होगा, वही पुरानी कहानी, इंड्यूसर से आई जीन से क्या हो जाएगा, आई जीन से क्या निकलेगा, रिप्रेसर एमआरएनए, रिप्रेसर एमआरएनए। फिर क्या बनाएंगे लोग, रिप्रेसर प्रोटीन बनाएंगे। तो रिप्रेसर प्रोटीन, रिप्रेसर प्रोटीन क्यों बनाएंगे, क्योंकि ये जा करके कहाँ से बाइंड करती है, जा करके ऑपरेटर से बाइंड करती है ताकि सारा फंक्शन आएगा रुक जाए। लेकिन क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर Lac operon है, तो Lac operon का जैसे ही प्रोटीन बन करके तैयार होगी तो ऐसे ही Lac operon आकर के क्या करेगा, उससे बाइंड कर जाएगा, इस प्रोटीन से आकर के बाइंड कर जाएगा। और हमने पढ़ा हुआ है लॉक एंड की हाइपोथेसिस में, कि अगर वही की नहीं लगती उसका सांचा बदल जाता है तो आकर फिट नहीं होता। इसी तरह अगर ये यहाँ पर ऑपरेटर के पास जाएगा तो क्या होगा, इसमें फिट नहीं होगा, क्योंकि सिस्टम में क्या था, बिना ये साफ साफ था तो अंदर फिट हो गया, तो यहाँ पर अंदर क्या हो गया, लैक Lac operon आ गया तो अंदर फिट नहीं होगा। इस वजह से ये जो है इस प्रोग्राम को रोक नहीं पाएगा और ऑपरेटर अपना फंक्शन शुरू कर देगा। जब जब ऑपरेटर अपना फंक्शन शुरू कर देगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर इन तीनों जीन का, तीनों जीन मिला करके क्या बनाते हैं, सिस्टॉन बनाते हैं। तो ये जेड वाली जीन, ये वाई वाली जीन और ये ए वाली जीन, ये इन सब का क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा। क्या बनेगा, एमआरएनए बनना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये काम क्या हो गया, शुरू हो गया, ठीक है। क्योंकि एक से ज़्यादा जीन है इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, पॉलीसिस्टोनिक जीन है। देखिए एक से ज़्यादा सिस्टॉन, इसलिए पॉलीसिस्टोनिक जीन है। और ये सारे के सारे अलग अलग प्रोटीन के लिए कोड करेंगे, अलग अलग प्रोटीन के लिए कोड करेंगे। देखिए कौन कौन सी प्रोटीन के लिए, ये करेगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए, किसके लिए, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, गैलेक्टोसाइडेज के लिए कोड करेगा। ये करेगा परमिएज के लिए, और ये करेगा, ये करेगा परमिएज के लिए, ये करेगा ट्रांस एसिटाइलेज के लिए, ट्रांस एसिटाइलेज। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, लास्ट में मैं ट्रिक बताऊंगा कि इन सबको एक लाइन में कैसे याद करना है, बहुत इजीली याद हो जाएगा, छोड़ के मत जाएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। फिर ये क्या करते हैं, इनका फंक्शन क्या है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज का क्या है, हाइड्रोलिसिस ऑफ डाइसैकेराइड। ये क्या करता है, हाइड्रोलिसिस करता है किसका, डाइसैकेराइड का, तो हाइड्रोलिसिस ऑफ डाइसैकेराइड। फिर इसके बाद परमिएसिस क्या करता है, करता है permeability of beta galactosidase, beta galactosidase की, गैलेक्टोसाइडेज की परमेबिलिटी के लिए काम करता है, परमेबिलिटी के लिए, ठीक है। उसके बाद ट्रांसएसिटाइलेज क्या करता है, कोड करता है, codes for, codes for transacetylase, transacetylase, transacetylase के लिए कोड करता है। तो ये था हमारा पूरा का पूरा सीक्वेंस। और बात करते हैं अब अपनी अच्छी वाली ट्रिक के बारे में। इस ट्रिक को याद करने से पहले आपको पहले कहानी सुननी पड़ेगी। एक लड़की थी जिसका नाम जया था, जो कि एमबीबीएस की तैयारी कर रही थी, लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं होता है, तो वो पी पो पी पो करके रोने लगती है। उसके पापा कहते हैं बेटा एमबीबीएस वाला भी डॉक्टर होता है और बीपीटी वाला भी डॉक्टर होता है, तो क्या कर ले, बीपीटी कर ले। इस वजह से वो क्या कहाँ चली गई, हाइपर सेंसिटिविटी में चली गई। उसके बाद क्या हुआ, उसने डीपीटी कर लिया, डिप्लोमा इन बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है ना। तो उसने कहाँ से एमबीबीएस से रास्ता शुरू किया, बीपीटी भी नहीं किया, उसने लास्ट में सबसे छोटा काम किया, क्या किया, डीबीटी करके ख़त्म कर दिया। तो कैसे क्या करेंगे, कैसे याद करेंगे, पीपो पीपो जया, ये पीपो हो गया, पीपो, ये हो गया जया, ठीक है। फिर क्या किया इसने, बीपीटी, बीपीटी, बीपीटी हो गया, पीपो जया बीपीटी।
हाइपर कंडीशन, इसकी कैसी कैसी कंडीशन हो गई, हाइपर कंडीशन हो गई। तो उसने क्या कर लिया, डीबीटी, डिप्लोमा इन बायोटेक्नोलॉजी कर लिया, ठीक है ना, ये डिप्लोमा इन बायोटेक्नोलॉजी, ठीक। तो आपको फिर भी कठिन लग रहा हो तो बहुत ही इजी लिखें, पहले लिखें पीपो जया, फिर क्या लिखें, जैसे लिख लें पीपो जया, तो जया लिख लें, जया के नीचे क्या लिख लें, B P T, B P T लिख लें, फिर हाइपर सेंसिटिविटी या हाइपर कंडीशन, फिर उसके बाद क्या लिखें, डी बी टी, उसने लास्ट में क्या लिखा, डिप्लोमा इन बायोटेक्नोलॉजी। इतनी सी ट्रिक से आपके 99% क्वेश्चन जो होते हैं नीट के सॉल्व हो जाएंगे। आपको याद करना है पीपो करके रो रही थी, लड़की का नाम जया था, बीपीटी किया, हाइपर कंडीशन में चली गई और लास्ट उसने क्या कर लिया, डीबीटी कर लिया। दोस्तों ये थी सिंपल सी ट्रिक। आइए बात करते हैं कि इस ट्रिक को कैसे अप्लाई करेंगे। हमें पता है कि जेड वाई ए क्या है, पॉलीसिस्ट्रॉनिक जीन है, पॉलीसिस्ट्रॉनिक जीन है, ठीक है। बीपीटी क्या है, ये कौन कौन से एंजाइम बनाती है, एंजाइम है ये, एंजाइम कैसे करेंगे, जेड के बारे में पूछेगा तो जेड के नीचे बी है तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज, वाई के नीचे पी है तो परमिएज, और ए है तो एसिटाइलेज, ट्रांसएसिटाइलेज, ठीक है ना। फिर क्या हो जाएगा, फिर ये क्या करेंगे, फंक्शन क्या है इनका, ये फंक्शन है, जेड का फंक्शन है हाइड्रोलिसिस, वाई का फंक्शन है परमेबिलिटी और ए का फंक्शन है कोडिंग। तो ये क्या करेंगे, H P C hydrolysis, permeability और कोडिंग। उसके बाद लास्ट है दोस्तों डी बी टी, ये किसके ऊपर फंक्शन करेगा, फंक्शंस ऑन किस पर करेगा, किस पर, तो ये हो जाएगा डाइसैकेराइड के ऊपर, ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज के ऊपर और ये ट्रांसएसिटाइलेज के ऊपर फंक्शन करेगा। तो इस तरह से हमें एग्जामिनेशन में 99% क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। बस हमें ये याद होना चाहिए पीपो है, B P T, H P C, D B T, इससे 99% क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये पसंद आ रहा हो तो बहुत सारा प्यार दें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।